हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आशीष मोटो में। आज हम बात करने वाले हैं all new updated Mahindra XUV400 के बारे में। एंड ये अपने सेगमेंट की ईवी कार है, सीधे कॉम्पिटिशन देती है टाटा नेक्सॉन को। एंड उसका फेसलिफ्ट अभी जल्दी आया था, तो महिंद्रा ने भी सोचा कि मुझे भी कुछ चेंजेस करने चाहिए, तो उन्होंने इंटीरियर में काफ़ी चेंजेस किए हैं। आज उसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं। अगर बात की इसके स्टार्टिंग प्राइस की तो पंद्रह लाख उनचास हज़ार एक्स शोरूम से इसका बेसमेंट स्टार्ट होता है। और यहाँ पे देख लीजिए EL Pro, यहाँ पे प्रो लग चुका है, तो प्रो लेवल के आपको फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। टॉप एंड चला जाता है उन्नीस लाख उनतालीस हज़ार एक्स रूम तक। अब चलिए इंटीरियर में दिखाता हूँ क्या कुछ चेंजेस हुआ है। तो पहले आपको जो टच इंफोटेनमेंट सिस्टम है वो मिलता था सेवन इंच का, लेकिन अब कर दिया गया है दस इंच का। और इसकी जो लेआउट है वो भी चेंज किया गया है, क्लस्टर वगैरह को भी थोड़ा सा चेंज कर दिया है। तो इंटीरियर को आगे अभी प्रॉपर कवर करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसके रेंज की। तो इसमें आपको दो तरह के बैटरी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। 34.5 किलोवाट आवर, जिसके अंदर आपको मिलती है 375 किलोमीटर की रेंज। अगर आप जाते हैं 39.4 किलोवाट आवर की तरफ तो वहां पे आपको मिल जाएगी 456 किलोमीटर की रेंज, जो कंपनी क्लेम करती है। रियल लाइफ की बात की जाए तो 250 से 300 तक के चल जाती है। और इसमें जो मोटर लगी हुई है वो निकाल के देती है 148 bhp की पावर और 310 एनएम का टॉर्क। जीरो से हंड्रेड ये 8.3 सेकंड में पहुंच जाती है। ऐसे कुछ आपको स्मार्ट की मिलेगी लॉक अनलॉक बूट खोलने का बटन, फ्लिप की रहेगी, पीछे आपको मिल जाती है महिंद्रा की ब्रांडिंग, जिसका जो कलर है थोड़ा सा आपको कार्बन फिनिश जैसा देखने को मिल जाता है। जो सेकेंडरी की है वो आपको मिलती है सेम यहाँ पे स्मार्ट की। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर में। तो सेंटर में महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो देखने को मिल जाता है। ईवी कार होने की वजह से इसका कलर थोड़ा सा चेंज किया गया है। पूरी क्लोज्ड ग्रिल है, यहाँ पे अलग से आपको पैटर्न देखने को मिल जाते हैं। अगर इसके हेडलैम्प्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स ऑफर किए जा रहे हैं। हाई बीम के लिए हेलोजन बाउ, डीआरएल और बगल मिलती है टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट। नीचे आपको मिलेगी फॉग लैम्प्स की प्लेसमेंट। जो डीआरएल है नीचे तक कंटिन्यू नहीं रहते हैं XUV400 के अंदर। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 200 मिलीमीटर का आपको दिया जा रहा है ग्राउंड क्लियरेंस। नीचे आपको मिलती है सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट। ये तो हो गए फ्रंट फेसिया की बात। ऊपर बोनट की बात की जाए तो काफी कट्स एंड क्रीजेस हैं। यहाँ पे आपको डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप एंड ये इसका डुअल टोन कलर है। यहाँ पे ब्राउन कलर की आपको मिल जाएगी रूफ, रूफ रेल्स, सनरूफ और पीछे मिलता है आपको शार्क फिन एंटीना। आठ साल और एक लाख साठ हजार किलोमीटर की आपको मिलेगी वारंटी बैटरी और मोटर की। अब आ जाते हैं इसके साइड प्रोफाइल की तरफ। तो साइड से देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको लुक्स मिलने वाले हैं। सोलह इंच के डायमंड के अलॉयज हैं। चारों पहियों में आपको मिलेगी डिस्क ब्रेक। एंड अगर इसके डायमेंशंस की बात की जाए तो बयालीस सौ एम एम लेंथ है, अट्ठारह सौ इक्कीस एम एम आपको मिल जाती है इसकी विड्थ। यहाँ पे आपको सोलह इंच के एलॉय मिलेंगे, डायमंड कट है, महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा के लोगों के साथ में। अपोलो के आपको मिल जाते हैं यहाँ पे टायर्स। अगर इसके टायर सेशन की बात की जाए तो दो सौ पाँच पैंसठ आठ सोलह का दिया जा रहा है। ऊपर आपको क्लैडिंग वगैरह देखने को मिल जाती है। ओ आर में आपको मिलते हैं यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में, electric way adjust and fold आप इनको कर पाओगे। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। ए पिलर, बी पिलर सब आपको दिया जा रहा है ब्लैक फिनिश के अंदर। ये रहे body colour door handles request sensor के साथ में। अगर व्हील बेस की बात की जाए तो छब्बीस सौ एम एम का है, स्पेस आपको काफ़ी बढ़िया मिलता है। नीचे भी आप पूरे में क्लैडिंग देख सकते हैं। ऑल फोर डिस्क ब्रेक दी जा रही है XUV400 के अंदर, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। पीछे भी आप पूरे में क्लैडिंग देख सकते हैं। अगर रूफ की बात की जाए तो इसका डुअल टोन कलर है, आप इसको सिंगल टोन कलर में भी ले सकते हैं। ऊपर आपको रूफ रेल्स वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाएंगी। अब आ जाते हैं इसके रियर प्रोफाइल की तरफ। तो रियर से देख लीजिए काफ़ी शानदार से लुक्स मिलेंगे।
XUV 300 से ये थोड़ा सा और अच्छी लगती है बिकॉज यहाँ पे टेल लैम्प्स वगैरह थोड़ा चेंज देखने को मिलते हैं। यहाँ पे हाई माउंट स्टॉप लैंप है, यहाँ पे आपको मिल जाता है डिफॉगर, यहाँ पे आपको मिलती है वाइपर की प्लेसमेंट, सेंटर में आपको महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो देखने को मिलता है। यहाँ पे नीचे आपको मिल जाएगी कैमरे की प्लेसमेंट। अगर बात की जाए इसके टेल लैम्प्स की, जो एलईडी रहेंगे, टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट, रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट आपको यहीं पे देखने को मिल जाती है, काफ़ी बड़े साइज में है। यहाँ पे ईवी के बैजिंग, नीचे आपको मिलते हैं दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स, साइड में आपको XUV400 की बैजिंग, यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर्स की प्लेसमेंट, सिल्वर फिनिश में, रियर में भी स्किड प्लेट, नीचे का पूरा सस्पेंशन सेटअप देख सकते हैं आप। अगर लेफ्ट साइड की बात की जाए तो XUV300 के अंदर आपको जो फ्यूल फिलर कैप मिलता था पीछे, वो आपको यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगा। ये ईवी कार है तो यहाँ पे आपको मिल जाता है चार्जिंग पोर्ट। एंड इसको ओपन करके दिखाऊं तो ऐसा कुछ आपको चार्जिंग पोर्ट मिलेगा। चार्जिंग टाइम की बात की जाए तो जीरो टू हंड्रेड ये चार्ज हो जाएगी साढ़े छः घंटे में, अगर आप चार्ज करते हैं seven point two kilowatt charger से। अगर आप फास्ट चार्जर से चार्ज करेंगे तो जीरो टू एट्टी हो जाएगी फिफ्टी मिनट में। ये तो हो गई एक्सटीरियर और पावर फिगर्स की बात। अब बैठते हैं इसके फ्रंट कैबिन में, ड्राइवर सीट के ऊपर, वहां पे आपको दिखाते हैं मेन जो इसमें चेंजेस हुए हैं। तो सबसे पहले आप डोर ट्रिम देख लो, डुअल टोन कलर में है, काफ़ी प्रीमियम सा लग रहा है। एंड ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा डोर ओपनर, यहाँ पे स्पीकर की प्लेसमेंट, चारों पाउंडों के कंट्रोल्स आपको मिलेंगे, लॉक अनलॉक के बटन, और यहीं से आप ओ आर वी एम को फोल्ड एंड एडजस्ट कर पाओगे। यहाँ पे पूरा glossy black finish, soft touch finish, यहाँ पे दो कप होल्डर, कुछ स्पेस। एंड फ्रंट कैबिन की बात करें तो इतना कुछ आपको मिल जाएगा स्पेस। आगे वाले जो हेडरेस्ट है उनको आप एडजस्ट कर पाओगे। लेदर की सीट्स रहती हैं काफ़ी प्रीमियम सी। और ये देख लीजिए इसका प्रीमियम डैशबोर्ड। इसके अंदर आते हैं सिक्स एयरबैग्स, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगी सीट्स पे बैजिंग, लेदर की सीट्स हैं। और इसके अंडर थाई सपोर्ट की बात की जाए तो अभी मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। तो ये रही लेदर अपॉस्टी। अगर इसके थाई सपोर्ट की बात की जाए तो ये देख लो भाई, अच्छा खासा आपको मिलेगा। यहाँ से हाइट, यहाँ से रिक्लाइन कर सकते हैं। नीचे आपको चार्जिंग पोर्ट खोलने का ये लीवर दिया जा रहा है। यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक के पैडल्स, यहाँ से आप अपना बोनट खोल सकते हैं। ऊपर की बात की जाए तो traction control, head right leveller, और ये रहे इसके एसी के वेंट्स ब्राउन फिनिश के साथ में। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के सारी चीज़ें कवर करते हैं। तो फ्रंट ड्राइवर सीट पे बैठने के बाद ऐसा कुछ आपको पूरा व्यू नजर आने वाला है। चलिए गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं सबसे पहले। तो ये रही इसकी स्मार्ट की, जिसको हम रखेंगे साइड में। इग्निशन क्या ही मतलब इसको ऑन करते हैं, इसमें इंजन मोटर तो होता नहीं है। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा स्टार्ट एंड स्टॉप बटन। जैसे आप इसको प्रेस करेंगे तो भाई क्लस्टर देख लो, पहले पूरी तरह से चेंज कर दिया गया है। XUV700 वाला आपको क्लस्टर यहाँ पे देखने को मिल जाता है, फुली डिजिटल। पहले आपको मिलता था एनालॉग XUV300 वाला। एंड इसके अंदर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी, जैसे कि साइड में आपको स्पीडोमीटर, बैटरी परसेंटेज, इसमें तीन तरह के मोड आते हैं, फन, फास्ट, फियरलेस, उसके भी इन्फॉर्मेशन नीचे देखने को मिल जाती है। साइड में आपको रेंज वगैरह दिखा रहा है। एंड इस एमआईडी को आप यहाँ से ऑपरेट कर पाओगे। इसके अंदर आपको trip A, trip B, mileage, range के अलावा बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। बाकी इसका लेआउट भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसके अंदर vehicle info, drive info, battery info, alert, setting, navigation, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं।
एंड ऊपर देखेंगे टाइम वगैरह शो कर रहा है, तो मतलब देखने में काफ़ी खूबसूरत कर दिया है पहले से महिंद्रा ने इसको। अगर स्टीयरिंग की बात की जाए तो यहाँ पे आपको मिलता है डी कट स्टीयरिंग, पूरा लेदर फिनिश मिलेगी, सेंटर में महिंद्रा की ब्रांडिंग, मल्टीमीडिया कॉल के सारे कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल और एमआईडी के बटन देखने को मिल जाएंगे। वाइपर के कंट्रोल्स यहाँ पे आपको मिलेंगे, हेडलैम्प के कंट्रोल जो कि ऑटोमेटिक हैं दोनों। एडजस्टमेंट की बात की जाए तो नीचे आपको मिलेगा लीवर, जिसके थ्रू आप अपनी स्टीयरिंग को टिल्ट ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। टेलीस्कोपिक का कोई ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। ये तो हो गई स्टीयरिंग की बात। अब बात करते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की, जहां पे मेजर चेंज किया गया है। पहले आपको सेवन इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता था जो कि डैशबोर्ड के अंदर फिक्स रहता था। अब इसको थोड़ा सा उठा दिया है, उसका साइज भी बड़ा कर दिया है। अब आपको XUV700 वाला यूजर इंटरफेस यहाँ पे देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले भी बड़ी हो चुकी है, इसका टच रिस्पॉन्स देख लीजिए कितना स्मूथ चल रहा है पहले से। यहाँ पे ईवी के अंदर जाएंगे तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दिखाता है, बैटरी परसेंटेज, रेंज वगैरह सब कुछ आप यहीं से देख सकते हैं। Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth वगैरह सब कुछ आप इसमें चला सकते हैं। तो भाई टाटा ने अपनी नेक्सॉन के अंदर जो 12 इंच की डिस्प्ले लाई थी ना, तो भाई महिंद्रा ने भी सोचा मुझे भी कुछ चेंज करना चाहिए, because भाई कंपटीशन का ज़माना है। रिवर्स पार्किंग कैमरे की बात की जाए तो काफ़ी क्लियर कैमरा आपको मिलता है, कोई 360 डिग्री कैमरा वगैरह नहीं आता है इसके अंदर। बाकी इसका यूज़र इंटरफेस जो है पहले से काफ़ी बेहतर हो जाएगा, काफ़ी बढ़िया टच रिस्पॉन्स देखने को मिल जाएगा। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको सारे बटन नॉब दिए गए इसको ऑपरेट करने के लिए। तो पहले से भाई बड़ी डिस्प्ले हो चुकी है एक नंबर की। नीचे देखेंगे तो एसी के वेंट्स हैं यहाँ पे, यहाँ पे हैजर्ड का स्विच और साइड में आपको ड्राइव मोड का बटन मिल जाता है। यहाँ से आप फास्ट, फन, फियरलेस तीन तरह के आपको मोड मिलते हैं, तीनों को आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको डुअल जोन ऑटोमेटिक एसी दिया जा रहा है। यहाँ पे USB charging port, wireless charging port और ये रहा इसका नॉब। भाई कितना प्रीमियम लगता है। इसके अंदर आपको पार्किंग, रिवर्स, न्यूट्रल, ड्राइव बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। और इसके अंदर फर्स्ट इन सेगमेंट एक एल मोड भी आया है। एंड यहाँ पे मैनुअल हैंड ब्रेक, दो कप होल्डर मिलेंगे साइड में आपको। यहाँ पे की वगैरह आराम से रख सकते हैं। ये इसका आर्म रेस्ट, इसके अंदर आपको काफ़ी डीप स्टोरेज देखने को मिल जाता है। एंड ग्लव बॉक्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको मिलेगा डीप स्टोरेज, यहाँ पे भी नीचे आपको कुछ स्पेस देखने को मिल जाएगी। तो ये था पूरा फ्रंट डैशबोर्ड, काफ़ी प्रीमियम सा। ऊपर देखेंगे ऑटो डिमिंग IRVM, इधर आपको कोई मिरर नहीं मिलने वाला है। अगर को ड्राइवर साइड की बात की जाए तो यहाँ पे कवर, लाइट सब कुछ देखने को मिलेगा। सेंटर की बात की जाए तो लाइट के कंट्रोल्स हैं, यहाँ पे आपको सनग्लास होल्डर और बीच में सबसे मेन चीज़ इंडियंस की सबसे पहली पसंद सनरूफ। यहाँ पे आपको इलेक्ट्रिक सनरूफ का बटन देखने को मिल जाएगा। एंड विजिबिलिटी उसकी क्या ही कहने, आप बम्पर टू बम्पर आप इसको ड्राइव कर पाओगे। ड्राइवर सीट पे बैठने के बाद पूरा बोनट विजिबल होता है। Six airbag, curtain airbag seats पे और फ्रंट में आपको सारे एयरबैग्स देखने को मिल जाते हैं। ये तो गई इंटीरियर की बात। अब चलते हैं इसके रियर कैबिन की तरफ। वहाँ पे बैठ के देखते हैं आपको कितना क्या स्पेस मिलने वाला है।
तो ये रहा इसके बॉडी कलर डोर हैंडल्स। अगर डोर ट्रिम की बात की जाए तो सेम आपको मिल जाएगा डुअल टोन कलर में। ऊपर देखेंगे तो डोर ओपनर, यहाँ पे पाउंडो के controls, glossy black finish, soft touch finish, नीचे बॉटल होल्डर, ऊपर आपको स्पीकर की प्लेसमेंट देखने को मिल जाती है। रियर कैबिन में इतना कुछ आपको मिलेगा, लेग रूम और हेड रूम आप देख लीजिए, इतना कुछ मिलेगा। तीन तीन हेडरेस्ट हैं जिनको आप एडजस्ट कर पाओगे। लेदर की सीट्स रहती हैं, ऊपर आपको मिल जाती है सनरूफ, जैसा कि मैं आपको पहले दिखा चुका हूँ। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के पूरा स्पेस चेक करते हैं। तो मेरी हाइट पाँच फुट आठ इंच है, इतना कुछ आपको मिलेगा। न्यू रूम, लेग रूम देख लीजिए, अंडर थाई सपोर्ट भी आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाता है। स्पेस की कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आप कोई पेपर वगैरह फंसा सकते हैं। अगर सेंटर की बात की जाए तो रियर एसी वेंट्स, यहाँ पे आपको कुछ स्पेस, टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट यहाँ पे आ चुका है। नीचे देखेंगे तो बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट दिया जा रहा है। तो दो दो चार्जिंग पोर्ट है यहाँ पे। ये अंदर का पूरा इंटीरियर, ऊपर आपको ग्रैब हैंडल, कोट हुक, और ये रहे इसके तीन तीन हेडरेस्ट जो कि एडजस्टेबल रहेंगे। सेंटर में आपको मिल जाता है आर्मरेस्ट, यहाँ पे मिलेगा आपको दो कप होल्डर, और यहाँ पे ऊपर आपको मिलती है रूफ लाइट जो कि एलईडी नहीं है, नॉर्मल हाइलोजन मिलेगी। और रियर से ऐसा कुछ दिखता है फ्रंट डैशबोर्ड, जिसको मैं आपको प्रॉपर दिखा चुका हूँ। अब चलते हैं इसके बूट स्पेस की तरफ, वहाँ पे आपको दिखाते हैं कितना क्या स्पेस मिलने वाला है। बिकॉज इसकी लेंथ जो है XUV300 से ज़्यादा है, तो यहाँ पे आपको स्पेस भी काफ़ी बढ़िया मिल जाता है इस बूट के अंदर। मैग्नेटिक बटन है। अगर स्पेस की बात करें तो यहाँ पे आपको मिलता है तीन सौ अड़सठ लीटर का बूट स्पेस, मतलब अच्छा खासा स्पेस है। और यहाँ पे अभी रखा हुआ है इसका चार्जर। पूरा स्पेस आप देख लीजिए, आपका लगेज आराम से यहाँ पे आ जाएगा। अब चलिए इसके बूट को करते हैं बंद। सारी बातें हो गई, अब बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की। तो इसके अंदर आपको ABS with EBD, centre locking, power door locks, child safety locks, speed sensing auto door lock, impact sensing auto door unlock, six airbag, traction control जैसे सेफ्टी फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। प्राइसिंग की बात की जाए तो अभी आपके सामने टॉप एंड EL variant खड़ा हुआ है 39.4 किलोवाट बैटरी पैक के साथ में, साढ़े सत्रह लाख एक्स शोरूम और लगभग साढ़े अट्ठारह लाख रुपए की ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। अगर आप इसको फास्ट चार्जर्स के साथ लेंगे तो उन्नीस लाख उनतालीस हज़ार एक्स रूम और लगभग बीस लाख पच्चीस हज़ार रुपये की ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है ये XUV400। तो अगर आपका बजट है उन्नीस से बीस लाख के बीच में और आप एक ईवी कार सोच रहे हैं तो आप जा सकते हैं mahindra xuv400 की तरफ। काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाएगी चार सौ छप्पन किलोमीटर की रेंज। तो ये थी mahindra xuv400। कैसी लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। And special thanks to NARAIN AUTOMOBILES Hazratganj Lucknow, जिन्होंने मुझे इसे कवर करने का मौका दिया। तो deal any Mahindra cars, visit this showroom. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।